नमस्कार स्वगत्याप का हमारे अचार जागेंद्रमिशाज चेनल पर घर में पैसा नहीं टिकता तो बस थोड़ा सा धनिया फिर देखे घर में कैसे बरसेगा धन दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे धनिया को लेकर किये जाने वाले उपाए धनिया न सिर्फ हमारी खाने का स्वाद बढ़ाता है बलकि ये आपके किस्मत को बदल सकता है खड़ा धनिया धन को आकरसित करने वाला माना जाता है इसके उपाए धन प्राप्ती में बहुत कारगर होते हैं घर में शुक्षम्रद्धी, खुष हाली और शंपन्नता लाने हेतु धनिया बहुत ही मददगार साबित होता है दोस्तों जब हमारी जिंदगी लैमे होती है तो हमारे सब कार सहज संयोग रूप से बनते जाते हैं एक होता है योग और दूसरा होता है संयोग अगर किशी की कुंडली में धनवान बनने की योग हैं तो वो अपने आप ही धनवान बनेगा लेकिन अगर ऐसा योग नहीं है तो धन के सयोगों पर निर्भर रहना पड़ेगा उपाय ठोटके हमारे जीवन के यही काम करते हैं जीवन में आई कठिनायों से मार्ग निकालने में सफलता लाने में सहेंख होते हैं अगर आप धन को लेकर चिंतित हैं परियाप्त धन नहीं कमा पा रहें तो किसी सुक्लपक्ष के मंगलवार या गुरुवार के दिन ये उपाय करें किसी मिट्टी के वर्तन में थोड़ा सा सोखा धनिया लें उसमें एक रुपए के 21 सिक्के डालें थोड़ी से मिट्टी और थोड़ा सा पानी डाल कर मिक्ष करदें इसके बाद उस वर्तन को घर के उत्तर दिशा में रख़दें जब धनिया उगकर निकल आए तो उसमें से कुछ हरा धनिया किसी गाई को खिला दें बागी धनिया को घर में इस्तमाल करें सिक्के को निकाल कर कुछ सिक्के लाल वस्तर में रखें और पोटिली बना कर घर की तिजोरी में रख दें कुछ सिक्कों को पोटिली बना कर अपने कार इस्थल पर लटका दें धन को आकरसित करने वाला पहुती कारगर उपाय है ये इस उपाई को करने से आपका घर हमेशा धने धाने से भरा रहेगा निरंतर धन का आगवन होता रहेगा ब्यापार बेवसाय से अच्छी आंधनी होती रहेगी आर्थी के सिती उत्तम हो जाएगी दोस्तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिकिष्ट करते हैं बीड़ो को लाइक जरूर कर दीजेगा दोस्तो को भी शेर कर दीजेगा यदि पहली बार आए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को जरूर दबा दीजेगा दोस्तो धन 13 में सुब अबसर पर धनिया खरीदने की परंपरा रही है इस दिन मा लक्ष्मी जी को धनिया अरपित किया जाता है फिर धनिया पीस कर उसमें गुड मिलाकर नवेद तयार किया जाता है ऐसा करना बहुत ही लावदाई होता है धनिया को संपन्नता का प्रतिक माना जाता है इसलिए धन तेरस को थोड़ा सा धनिया जरूर खरीदें धन प्राप्ति के लिए और भी एक उपाई कर सकते हैं किशी गुरु पुष योग के दिन शुवय गड़ेशी का बिद्वत पूजन करें उनके सामने आसन बिछाकर शंकट नासन गड़ेश इस्त्रोत के 11 पाठ करें फिर हरे वर्स्तर की छोटी पोटली में 10 ग्राम साबूत धनिया साथ मूंग के डाने, एक पंच मुखी रुद्राच, एक चांदी का रुपया और दो सुपाडी और दो हल्दी की गाठें रखें और इसे गड़ेश जी के चरणों में रख दें गड़ेश जी को सुद्ध घी के मौदक का भोग लगाएं गड़ेश जी से धन प्राप्ति के लिए प्रातना करें फिर इस पोटली को घर की तिजोरी में रख दें एक साल पूरा होने पर फिर इसे दोहराएं और पोटली को बदल दें आपकी आर्थिक परेशानी कभी नहीं सताएगी अगर आपसे किशी ने पैसे उधार ले हैं और वो उसे वापस नहीं कर रहा यानि कहीं पैसे फस गए हैं तो किशी शुक्रवार के दिन एक कागज पर साबोत धनिया रखकर उसकी पुडिया बना ले उस पुडिया पर पैसे लेने वाले यानि की ब्यक्ति का नाम लिखें और उसे जला दें किसी एकांत जगह पर ये उपाय करें ताकि आपको उपाय करते वक्त कोई देखे ना कोई रोके ना कोई टोके ना जल्दी आपको आपका धन वापस मिल जाएगा आपके घर में कलेस कलेह बाद विवाद होते रहते हैं घर में सुक्षान्ति नहीं है तो अपने घर के पूर्व दिशा में थोड़ा सा धन्या रखें, ऐसा करने से आपके घर में शुक्षान्ती आएगी, परिवार के सदस्यों में समझस बढ़ेगा, सुखमे जीवन की प्राप्ती होगी, अगर आपकी आमदनी अठनी और खर्चा रूपया वाले इस्थती हो ही है, हो रक्की है, धन अधिक खर्च होता है, आर्थिक रूपय से तरस्थ हैं, तो आप बुद्धवार के दिन अपने हाथों से गाय को हरा धन्या खिलाएं, इससे आपके खर्चों पर नियंद्रन आएगा, धन बचने लगेगा, आर्थिक इस्तिति में शुधार होगा, अगर आप बुरी तरह से कर्ज में फश गए हैं, अथक प्रियासों के बाद भी आप कर्ज नहीं चुका पा रहें, तो रात को सोते समय, शुकी धन्या अपने सिरहाने के पास रख कर सो जाएं, सुबए उस धन्या को किसी बहते हुए जल्वे परवा कर दें, जल्धी आप किसी भी बुद्वार के दिन, गडेश जी को आप गुड और धनिया का, शुकी धनिया और गुड का भोग लगाएं, बाद में इसे पत्पत्नी प्रसात के रूप में ग्रहन कर लें, तो पत्पत्नी में प्रेम बढ़ता है, जीवन में सुक शान्ती हमेशा बनी रहती दोस्तों, धनिया ना सिर्फ हमारे धन को बेहतरीन बनाती है, हमारे ब्यापार को भी बढ़ाती है, बलकि नौकरी में भी हमें प्रमोशन और उपलब्दियां प्राप्त कराती है, जीवन में में समान दिलाती है, अनेक कारियों में हमें सफलता दिलाती है, धनिया हमारे ख प्रक्षमिश को आप एक पोटिली में आप लाल कपड़े में धनिया बांद कर उनके चरणों के पास रख दें और इसे धन के खजानी पे रख दें तो धन आपके घर में बरसेगा। वैसे तो आप किशी भी दिन आप धनिया का उपाय कर सकते हैं लेकिन खास कर आप बुद्धवार के दिन गड़ेश जी के पास आप हर बुद्धवार को थोड़ा थोड़ा धनिया जरूर छिड़कें और इनमें से 21 दाने साबोत धनिया उठाकर आप अपने पर्स में या फि अगर आप एक पीले कपड़े में आप किसी भी दिन बुद्धवार या शुकरवार के दिन अगर आप एक पीले कपड़े में थोड़े से धनिया पोठली बना कर आप मालक्श्मी और गड़ेश जी के आप चणू के पास रगदें और फिर इसे आप अपने मुख पास लटका दें। दोस्तो किसी की निगविटी नजर नहीं लगेगी और अगर किसी की निगविटी नजर है तो वापस शली जाएगी। घर में सुक्षान्ती बनी रहेगी। धन की बारसी आ जाएगी। मा लक्ष्मी और भगवान गड़ेश जी की कृपा वर्षेगी साथी शुक्षम्रिदी हमेशा बनी रहेगी धन को लेकर चिंती थे तो धन को लेकर चिंताएं दूर हो जाएंगी अगर आपका ब्यापार नहीं चलता तो ब्यापार इस्तल पर आप थोड़ी से धनिया जरूर चिरक दें बुद्धवार के दिन या शुक्रवार के दिन तो जरूर आपका ब्यापार तेजिस चलने लगेगा और दिन दुगनी राज चोगनी तरक्की करेगा दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शिरूर करिएगा दोस्तों कोई शेर कर देजेगा चैनल पर पहल झाल झाल